नमस्कार, जय माता दी। N27bhakti के समस्त दर्शकों को हमारी ओर से सादर प्रणाम। नवरात्रि मां दुर्गा के अदम्य शक्ति के पूजन का दिन होता है। कई बार हम तमाम आवश्यक कार्यों के कारण नौ दिन का लगातार पालन नहीं कर पाते, पूजन नहीं कर पाते, या फिर कुछ न कुछ अचानक से ऐसा कार्य आ जाता है, भाई मानव जीवन है, कि हमारा व्रत संकल्प खंडित हो जाता है। कई बार ऐसा होता है जीवन में। ऐसी स्थिति में आज हम आपको एक ऐसा प्रयोग बताएंगे जो आपके व्रत संकल्प आदि के खंडन की स्थिति को भंग कर देगा। आपके मन में जो वहम होगा वो सदा के लिए दूर हो जाएगा। मां जगत जननी अपनी कृपा आप पर अनवरत बरसाती रहेंगी। किसी भी कारणवश अगर आपका व्रत खंडित हुआ है, आप व्रत के बीच में ही कहीं अना-, अनायास अचानक से कहीं जाना पड़ गया, आपका दीपक जो आपने अखंड जलाया था वो शीतल हो गया, शांत हो गया, तो ऐसी स्थिति में मन में एक वहम और डर आना स्वाभाविक है, क्योंकि कई बार ये चीजें कुछ संकेत देती हैं, कुछ संकेत हमें प्राप्त होता है कि हाँ अब कुछ कहीं अनहोनी ना हो जाए, मत डरिएगा। और एक बात, 9 दिन के नवरात्रि का एक बार में हम फल दिलवा देंगे। कैसे, अब हम उसका प्रयोग आपको बताएंगे हमारे सभी n27bhakti के दर्शकों को। मित्रों, मां तो मां है, <laughs> इसी में सब कुछ समाहित है। आप एक थाली में एक त्रिभुज ऊपर का और एक त्रिभुज नीचे का लाल सिंदूर को शुद्ध देशी घी से गीला करके बना लीजिए। एक थाली लीजिए, उसमें एक ऊपर का त्रिभुज जो शक्ति का बीज यंत्र होता है, आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। बनाने के बाद इसके मध्य में त्रिभुज के एक मिट्टी के दिए में घी डालकर दीपक जला दीजिए और इसके सामने बैठकर 9 माला, कितनी माला? 9 माला मतलब नौ सौ बहत्तर, लगभग एक हजार मंत्र जपना है। मंत्र आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे। मां दुर्गा का ये निर्वाण मंत्र कहा जाता है। गजब की शक्ति होती है इसमें। अगर आपको उच्चारण करने में, इसको प्रोनाउंशिएट करने में कहीं से भी कुछ प्रॉब्लम लग रही हो तो ऐसी स्थिति में आप ओम दुम दुर्गायै नमः, ये मेरा प्रिय मंत्र है, दुर्गा का बीज है, ये भी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ओम दुम दुर्गायै नमः, इस मंत्र को आप नौ माला जाप कर लीजिए। इसके बाद जो दीपक आपने उस शक्ति के बीच में जो त्रिभुज में आपने रखा है उससे आप माँ की आरती कर लीजिए। और जब दीपक शांत हो जाए तो अंदर जो घी हो उससे रिंग फिंगर के द्वारा अपने मस्तक, कंठ और नाभि पर तिलक कर लीजिए। अब आप कंचक खिलाइए। अब आप मतलब ये समझिए कि जो खंडन वंडन था और जो छूट ऊट गया था उन सबसे आपको मुक्ति मिल जाएगी। माई की असीम कृपा। आप देखेंगे कि नौ माला जपने के बाद जब आप उठेंगे, आप स्त्री हो पुरुष हो दोनों के लिए है प्रयोग, तो इतना अलग प्रकार की शांति का अनुभव होगा कि जैसे साक्षात माई ही आपके समक्ष आकर के और आपको आशीर्वाद, हम्म, आशीर्वाद क्या, वरदान दे के चली गई। माई की यही बात, माई की यही कृपा उनको माई बना देती है। मां शब्द ही काफी है, क्योंकि इसमें ब्रह्मांड निहित है, इसमें संपूर्ण ब्रह्मांड निहित है। यहीं से आया है, इसी में जाना है। तो मस्त रहें, हंसते रहें और N27bhakti को अपना प्यार देते रहें, क्योंकि यही आपका प्यार ही तो शक्ति है और भक्ति ही शक्ति तो है ही, दो राय नहीं। ये आपका अपना चैनल है, जितना दबा कर इसको शेयर कर सकते हैं वही हमारे लिए आपकी तरफ से नवरात्रि का आशीर्वाद होगा।
आपका आशीर्वाद हमें फलाता फुलाता है। ये चलता रहे, ये बनता रहे। आप क्या देखना चाहते हैं, क्या और सुनना चाहते हैं, कहाँ कुछ करना चाहते हैं, सारी जानकारी कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताया करिए, क्योंकि जो आप चाहेंगे हम वो वो चीज़ आपको परोसेंगे। लेकिन एक बात याद रखिएगा, हम भीड़ से अलग जरूर दिखेंगे। जो सब में है वो हम में नहीं, और जो हम में है वो सब में नहीं। बहुत बहुत आभार। जय माता दी। नमस्कार।